नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, जल्द मिल सकता है डीए के एरियर का पैसा। तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत अच्छी खबर है। खबरों के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारियों का अठारह महीने के अटके डीए का जल्द ही भुगतान हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो कर्मचारियों को दो लाख रुपए तक का फायदा होगा। लेवल वन के कर्मचारियों का डीए एरियर ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हजार पाँच सौ चौवन रुपये तक है। वहीं लेवल थर्टीन और फोर्टीन के लिए पैसा जोड़ा जाए तो वह एक कर्मचारी को डीए एरियर का एक लाख चौवालीस हजार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हजार दो सौ रुपये तक का भुगतान किया जाएगा। खबरों की माने तो केंद्र सरकार अठारह महीने के बकाया एरियर पर जल्द फैसला ले सकती है। जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री मोदी जल्द ही केंद्रीय कर्मचारियों के अटके हुए एरियर का पैसा देने को लेकर बड़ा फैसला ले सकते हैं। जानकारी के मुताबिक national counselling of JCM, department of personnel and training और वित्त मंत्रालय के बीच इस सिलसिले पर बात हुई है। हालांकि अभी कोई ठोस जवाब नहीं मिला है। जेसीएम का कहना है कि सरकार से बातचीत चल रही है और उम्मीद है कि इस मसले पर जल्द ही कैबिनेट सेक्रेटरी से भी बात हो सकती है। National counselling of joint consultative machinery ने सरकार के सामने मांग रखी है कि डीए की बहाली करते समय अठारह महीने के अटके हुए डीए एरियर पर भी वन टाइम सेटलमेंट कर देनी चाहिए। अगर प्रधानमंत्री मोदी इसे हरी झंडी दिखाते हैं तो कर्मचारियों के खाते में एक साल के आखिर में मोटी रकम आ सकती है। जेसीएम के सचिव स्टाफ शिव गोपाल शर्मा का कहना है कि अगर लेवल वन के कर्मचारियों की बात करें तो डीए पर एरियर करीब ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये के बीच में बनता है। वहीं अगर हम थर्टीन के कर्मचारियों की बात करते हैं तो उनकी बेसिक पे एक लाख तेईस हज़ार सौ रुपये से लेकर दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये के बीच में बनता है। आपको बता दें कि अठारह महीने की एरियर का मामला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास पहुंच चुका है। अब पीएम मोदी एरियर को लेकर बड़ा फैसला कर सकते हैं। एरियर भुगतान को लेकर भारतीय पेंशन भोगी मंच ने प्रधानमंत्री को चिट्ठी भी लिखी है और प्रधानमंत्री से बीएमएस से अपील की है कि वो इस मामले पर जल्द ही हस्तक्षेप करें और वित्त मंत्रालय को एक जनवरी दो हज़ार बीस से तीस जून दो हज़ार इक्कीस के बीच रोके गए डीए और डीआर के एरियर को जल्द जारी करने के निर्देश दें। इस मामले में तत्काल कार्रवाई पर हम अत्यंत आभारी रहेंगे। नए साल में एक बार फिर से महंगाई भत्ते डियरनेस रिलीफ में इजाफा होने की संभावना है। सरकारी केंद्रीय कर्मचारियों के डीए में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी हो सकती है। इस बढ़ोतरी के बाद केंद्रीय कर्मचारियों का डीए मौजूदा इकतीस प्रतिशत से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा। हालांकि केंद्र सरकार की ओर से अभी इसकी पुष्टि नहीं की गई है। केंद्रीय कर्मचारियों के फिटमेंट फैक्टर पर भी सरकार नए साल में बड़ा फैसला ले सकती है। इससे केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी और पेंशन की पेंशन में अच्छी खासी बढ़ोतरी होगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।